हेलो बच्चा पार्टी, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड केम छो। Welcome to the class of SSP, the finest and easiest way to learn the concept, the channel where you can feel that physics and then you realize that you are in Ishq Mohammed with the subject. So बच्चा पार्टी, ये है चाणक्य नीति और चाणक्य नीति की बहुत सारे एपिसोड आ चुके हैं। चाणक्य नीति is the complete solution, complete भौकाल of your board related problem. So अगर आपको बोर्ड में जरा से भी टेंशन है ना, बस बिंदास होकर के चाणक्य नीति पर अटेंशन करो और जितने भी एपिसोड आए हैं फटाफट उसे आप देख लीजिए। ये जो वीडियो लेक्चर्स है ये आपकी नैया जो डूब रही थी फिजिक्स में निकाल देगी। आज हम लोग देखेंगे एनसीईआरटी चैप्टर जो alternating current है उसके एनसीईआरटी सॉल्यूशन फटाफट देखेंगे। बट उसके पहले एक वीडियो को स्टार्ट करने से पहले फटाफट जो नीचे सुंदर सा रेड वाला बटन है उसे दबा दीजिए and be a part of this family बच्चा party. Don't be a viewer only, be a part. और साथ ही साथ उसके नीचे जो, अ, मस्त वाली बेल आइकन है ना उसे भी दबा दीजिए to be updated by the latest video from this channel. And साथ ही साथ अगर आपने प्रीवियस वीडियो को मिस करा है तो अपने मोबाइल के स्क्रीन को कहीं पे भी टैप करो, आप देखोगे छोटा सा सिंबल आई है, touch that eye and feel the physics. और बच्चा पार्टी साथ ही साथ अगर आप हमारे एडवांस chankya course को परचेस करना चाहते हैं जिसके अंदर वीडियो लेक्चर्स है, कंप्लीट पैकेज है और आपकी स्ट्रेटजी है, सैंपल पेपर्स हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी अपडेट हो चुके हैं उसके अंदर, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये हमारा एडवांस chankya course है। इसके बारे में और भी ज़्यादा डिटेल्स आपको चाहिए तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए या फिर आपको अपने स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा इसकी वेबसाइट जहां से आप इसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। इन केस आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं एनसीईआरटी चैप्टर जो है हमारा alternating current, उसका सॉल्यूशन एनसीईआरटी का। ठीक है बच्चा पार्टी, मैं आपको बोलूं ये चैप्टर एक ऐसा चैप्टर है जिसमें से NUMERICAL आपको इजीली मार्क्स दिला सकता है। बहुत ही लिमिटेड फॉर्मूला है और बहुत ही लिमिटेड फॉर्मूले से क्वेश्चन बनते हैं, 100% गारंटेड बनते हैं। तो हम एनसीईआरटी के एक्सरसाइज को सॉल्व तो करेंगे, बट एक बार मैं आपको इसकी चैप्टर की क्विक फॉर्मूलेस बताता हूं। ज्यादा से ज्यादा 10 या 12 होगा, आपको अपने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। और मैं आपको ऐसे बोल भी देता हूं कि एलसीआर सर्किट के जो थे I R M S, V R M S by Z, जिसमें Z is equal to under root R square plus, uh, X L minus X C का whole square, then X L is equal to omega L, then X is equal to one upon omega C, फिर क्यू फैक्टर, फिर पावर, पावर फैक्टर, और फिर अंत में आ जाता है एल सी ऑसिलेशन। एंड साथ ही साथ आपके पास में एक और फॉर्मूला आएगा, and that is all about transformer. अगर आप इतने इक्वेशंस को अच्छे से चार्ट लेते हैं तो दुनिया की कोई भी ताकत नहीं है जो आपको इस चैप्टर में रोक ले। तो चलिए इस चैप्टर का सबसे पहला सवाल देखते हैं एनसीईआरटी में। बहुत ही आसान है, सिंपल, मतलब फॉर्मूले बेस्ड है यार, मामा टाइप सवाल इसे मैं कह सकता हूं। तो ऐसे मामा टाइप सवाल से आप कभी भी ऐसा ना करें गलती की जिससे आपके मार्क्स चले जाएं। ऐसे मामा टाइप सवाल से आपके मार्क्स बनने चाहिए, ठीक है, सो मेक श्योर। तो देखिए पहले सवाल में है ना रेजिस्टेंस दिया है, एनसीईआरटी का मैंने लिख दिया है, तो क्वेश्चन आप अपने टेक्स्ट बुक से देख लीजिए। तो रेजिस्टेंस दिया है, वीआरएमएस दिया है और फ्रीक्वेंसी दिया है। एक बात याद रखिए, मैं जो बोल रहा हूं बहुत ध्यान से सुनना, R M S word कभी भी यूज नहीं करेगा exam में, हमेशा ऐसा बोलेगा कि for, uh, AC sources this is the voltage and this is the frequency. AC chapter के अंदर जो भी वोल्टेज होती है वो हमेशा वी आर एम एस और जो भी करंट होती है वो हमेशा आई आर एम एस होती है, तब तक जब तक कि उसको मैक्सिमम ना बोला जाए। कम ऑन, अगर मैंने बोला 220 वोल्टेज ऑफ एसी सोर्स तो consider that 220 as V R M S, do not consider as peak value. Got my point बच्चा लोग? ठीक है, तो वी आर एम एस 220 और फ्रीक्वेंसी दे रखी है। अच्छा, तो पूछा क्या है यार, आई आर एम एस पूछा है, कुछ नहीं है, सिंपल करंट का इक्वेशन सोचिए, V by are, लेकिन इस चैप्टर में आर नहीं होता है, इंपिडेंस होता है, ठीक है, Z होता है। हाँ, हालांकि सवाल के अंदर रेजिस्टेंस ही दिया हुआ है, इसलिए Z की जगह पर क्या आ जाएगा, R। Value रखिए, एक फटाफट कैलकुलेशन, मामा टाइप क्वेश्चन है। दूसरा सवाल बोलता है कि पावर निकालो, basic formula power P is equal to voltage multiply by current, रख दीजिए, आंसर आ जाएगा। NCERT के दूसरे क्वेश्चन में साफ साफ बोला है पीक वैल्यू ऑफ वोल्टेज, यानी कि मैक्सिमम वैल्यू, यानी कि 300 वोल्टेज। अब सुनिए बच्चा पार्टी, अगर मैक्सिमम वैल्यू से आपसे पूछे आरएमएस तो फॉर्मूला लगा दो यार वीएम बाई रूट टू, और अगर आपसे आईआरएमएस दे रखा है और मैक्सिमम पूछे तो आईआरएमएस इंटू रूट टू। क्या क्वेश्चन है इसके अंदर, कुछ भी नहीं है। नंबर थ्री की मैं बात करूं, हाँ थोड़ा सा ये ठीक ठाक लग रहा है क्योंकि इसमें हम आगे अपडेट हो गए। तो इंडक्टेंस दिया है, वीआरएमएस दिया है और फ्रीक्वेंसी दी है। अगेन मैं रिपीट करूंगा, वीआरएमएस वर्ड का यूज देखिए NUMERICAL में नहीं किया होगा। It is you who has to understand कि हाँ ये आरएमएस वैल्यू है, जब तक, जब तक कि उसको, कब तक, जब तक कि उसको ये ना बोले कि वो पीक वैल्यू है, ठीक है। तो वीआरएमएस की वैल्यू आ गई, हम वी इजीली हम फाइंड कर सकते हैं IRMS. So IRMS is equal to what, VRMS upon R, but that R is resistance, but that resistance is said to be impedance, और ये L है, यानी कि L का रेजिस्टेंस XL होता है, which we have already learned, है ना। तो XL का फॉर्मूला क्या होता है, ओ गजब, ओमेगा L, और ओमेगा की जगह पर क्या आएगा, 2 pi F L. So if we place 2 pi F L then we have value of VRMS। अरे रखा और आंसर आया, ध्यान से खत्म, गजब। नंबर 4 की बात करें तो सेम टू सेम क्वेश्चन है, capacitance value is given, VRMS is there, आपको फाइंड करना है आईआरएमएस कितना होगा। तो again the same method, IRMS VRMS upon XC, that XC is what, capacitive reactance, and what's the formula of XC, it is 1 upon omega C, and omega की जगह पर क्या आएगा, 2 pi f, ओ हो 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 2 pi f, नहीं नहीं नहीं, XC is equal to 1 upon omega C and that 1 upon 2 pi F C, तो ये ऊपर चला जाएगा तो ये इक्वेशन आ जाएगी, रख दीजिए, आंसर आ गया। फटाफट आंसर दे करके कमेंट करना, मुझे अच्छा लगेगा, इतनी मेहनत कर रहे हैं तो मैं भी चाहता हूँ कि मेरे बच्चा पार्टी इसको सॉल्व करें, सिर्फ वीडियो को ना देखे।
नेक्स्ट नंबर फाइव पे आपसे पावर पूछा है, पावर का formula V R M S I R M S into cos phi, where cos phi is the power factor. And how to calculate power factor? तो cos phi equals to R divided by Z, where what you mean by R, you know that R is resistance and Z is what, impedance. बच्चा पार्टी नंबर सिक्स में आपसे L पूछा है, C पूछा नहीं है, दिया है। So these are the given value L, C and R. उससे आपको एंगुलर फ्रीक्वेंसी बोला, एंगुलर फ्रीक्वेंसी हमने सीरीज रेजोनेंस में पढ़ा था, तो omega is equal to what, one upon under root L C, खत्म, है ना। और दूसरे में क्या पूछा है, क्यू फैक्टर, तो क्यू फैक्टर का फॉर्मूला है one upon R under root L by C, रख दीजिए, खत्म यार, सारी वैल्यू दी। इसलिए मैंने कहा कि ये चैप्टर में न्यूमेरिकल्स बहुत आसान आते हैं, सिर्फ आपको इसके छोटे से फॉर्मूला का जो वो है टेबल है बना करके अपने नोटबुक में बस उसे चाटते रहिए। नंबर एट की मैं बात करूं तो आपको सेवन क्वेश्चन बोला था, बट सेवन मैंने उठाया नहीं क्योंकि बिल्कुल वैसा ही है। हाँ, सेवन के अंदर के जो चार्ज की वैल्यू उठा ली है, capacitance is given and you have to find the initial energy of that capacitor. So what is the formula of uh, energy of the capacitor? It is half CV square या फिर Q square by 2C। तो रखिए आंसर खत्म, क्या रखा है सब मोमा है, ठीक है। टेक अ स्क्रीनशॉट, फिर हम डिस्कस करते हैं आगे के NUMERICAL पे भी। ऑल राइट बच्चा लोग, so next question is number nine in which we have resistance, inductance and capacitance. आपसे बोलता है कि V R M S two two zero voltage है, बोलेगा नहीं, आपको डिटरमाइन करना है। ए सी है तो वी आर एम एस ही है हंड्रेड परसेंट। सो, uh, ऐसा कहता है इस क्वेश्चन में कि अगर हमारी जो फ्रीक्वेंसी है वो नेचुरल फ्रीक्वेंसी के बराबर हो जाए, हाँ, तो question arises in your mind, what do you mean by natural frequency? अरे हाँ, नेचुरल फ्रीक्वेंसी वो फ्रीक्वेंसी थी जिस फ्रीक्वेंसी पे I R M S maximum हो जाता है, जिसे हम कहते हैं one upon two pi under root L C. और इसी सिचुएशन में एक्सएल और एक्सी इक्वल होते हैं तभी तो जाकर के एफ आता है, है ना, ओमेगा बराबर one upon under root L C. और इस टाइम पे अगर एक्सएल और एक्सी इक्वल है तो think about Z, Z is equal to under root R square plus XL minus XC का whole square, and if you take XL बराबर XC, Z बराबर R, तो I R M S is equal to V R M S by Z, but Z की जगह पर R आ जाएगा। आपसे I R M S पूछा है, खत्म, गेम ओवर। मैंने पहले ही कहा है चैप्टर की NUMERICAL बहुत ईजी है, कैसे भी क्वेश्चन पूछे आप स्कोर कर सकते हैं। पावर पूछा है तो V R M S I R M S cos phi, but at that condition जहां पे फ्रीक्वेंसी नेचुरल फ्रीक्वेंसी के बराबर है, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी के बराबर है, तो फिर से सोचिए cos phi is equal to what, R by Z. This is the method to calculate power factor. See बच्चा, ये जो फाई है ना, इसको बोलते हैं फेज डिफरेंस, और ये जो पूरा कॉस फाई है that is said to be the power factor. तो अगर मैं power factor cos phi R by Z लेता हूं और जेड की जगह पर हम आर लिखते हैं तो आर ने आर को कटीला मारा तो cos phi equals to one आया। अब यहां रख दीजिए वी आर एम एस आपके पास में है और I R M S आपने जस्ट फाइंड आउट करा, पावर निकल गया। नेक्स्ट नंबर टेन जो है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि बहुत बार ये आपके कंपटीशन में भी पूछा जा चुका है। इसको करने का और याद रखने का सिंपल तरीका बताता हूँ। वर्ड में NUMERICAL में कभी भी दिखे ट्यूनिंग, वर्ड NUMERICAL, मतलब NUMERICAL में ऐसे वर्ड आ जाए ट्यूनिंग, तो समझ जाइए ये, ये, ये जो मैं बताने जा रहा हूँ वो लगेगा ही। वास्तविकता में क्या होता है कि एक सिग्नल की रेंज दी होगी, फ्रीक्वेंसी की रेंज इतनी से इतनी है, तो एक मिनिमम होगा एक मैक्सिमम होगा। फिर आपको इंडक्टेंस दिया होगा, पूछेगा कैपेसिटर की रेंज बताओ। वास्तविकता में क्या है कि एक रेडियो में ट्यूनिंग हो रही है अलग अलग फ्रीक्वेंसी पे, फ्रीक्वेंसी, तो उस फ्रीक्वेंसी के लिए कैपेसिटेंस कितना होना चाहिए, है ना। तो F is equal to one upon two pi under root L C, this F का स्क्वायर तो one upon four pi square L C, C को सब्जेक्ट बनाया। अब सुनो, अगर मैं सी मैक्स फाइंड करना चाहता हूं तो मेरा एफ मिनिमम होना चाहिए। देखिए रेसिप्रोकल में है, and in case you wish to find C minimum so your frequency should be maximum, that's it. L दिया है, सब दिया है, रख दो, खत्म, game over. Number 11 is quite interesting, और अगर तुमने ये समझ लिया तो तुम्हें हर चीज आ जाएगा। एलसीआर सीरीज सर्किट है, आर दिया है, एल दिया है और सी दिया है, और वोल्टेज दे रखा है वीआरएमएस। अब से पूछता है कि इस सिचुएशन में एलसीआर सर्किट के अंदर जब रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी हुई, यानी कि ZR की बराबर है, तो आप बताइए वो फ्रीक्वेंसी कितनी है। तो कुछ नहीं है, आपने ये सीधा सीधा फॉर्मूला लगाना है, F equals to one upon two pi under root L C, answer आ जाएगा। ये रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का फिक्स फॉर्मूला है, कुछ नहीं करना है, डायरेक्टली यू हैव टू रिमेंबर, ठीक है। सेकंड, अच्छा इंपीडेंस एट रेजोनेंस आपको यहां भी बताया कि ZR के बराबर हो जाता है, क्योंकि रियलिटी में जो Z का फॉर्मूला है वो under root R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर, रेजोनेंट होना है तो ये शून्य होगा, इसलिए Z बराबर R होगा बच्चा लोग, तो Z बराबर R, यानी करंट आपकी हो जाएगी I R M S is equal to V R M S upon R. ये देखिए वी आर एम एस आपको दिएला है बच्चा लोग, आर रखीला है, आंसर चमकीला है, देखिए आर दिया 40, खत्म। तीसरे सवाल में आपसे बोलता है कि जो तीन एलिमेंट है एल, सी और आर, इसके अक्रॉस में वोल्टेज ड्रॉप कितना, तो इसके अक्रॉस में वोल्टेज ड्रॉप को अगर मैं वीसी लिखूं तो वीसी होना चाहिए, what is the formula of voltage, V is equal to IR, but that I is not I, but that I is what, IRMS. And if you are talking about capacitance, तो आर आर नहीं होता है, एसी सर्किट चल रहा है यार, तो उस आर की जगह पर who will take the place, XC. And what do you mean by XC? X is the capacitive reactance, यानी IRMS into XC. Now the question is कि कैसे निकालें XC, तो XC निकालने के लिए क्या करो, XC का फॉर्मूला लगा दो 1 upon omega C, and what do you mean by omega, ओ हो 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 2 pi F C, that's it, खत्म, ये VC निकल गया। अब अगर मुझे चाहिए VL, so again same method, VIRMS into XL, how to calculate XL, XL का फॉर्मूला लगा दीजिए, XL is equal to omega L, what do you mean by omega, omega is equal to 2 pi FL, सब दिए है, खत्म। अब तुम्हें समझ में आ रहा है V is equal to IR करना है, बट बेसिकली R सिर्फ रेजिस्टेंस के लिए R होता है, बट अगर मैं कैपेसिटेंस की बात करूं तो XC और इंडक्टेंस की बात करूं तो XL, जिसको हम कहते हैं कैपेसिटिव रिएक्टेंस और इंडक्टिव रिएक्टेंस, ठीक है।
अब कहाँ एक और चीज़ बाकी है, वी आर यानी वोल्टेज अक्रॉस दिस, इसको मैंने वी एल बोलना है, इसको मैंने वी आर बोलना है। So V R is equal to I R M S into R, सब दिया है, खत्म। लास्ट पूछा है कि what will be the voltage drop across L C. तो अगर हम एल सी ले लेते हैं तो एल सी के लिए जो आपका वोल्टेज होगा बच्चा लोग वो होगा I R M S and then X L minus X C, क्योंकि एक्स एल और एक्स सी की वैल्यू जब आप निकालेंगे तो आपको तो पता है ही ये दोनों सेम आता रहा होगा, क्योंकि ये दोनों सेम आता रहा होगा तभी तो फ्रीक्वेंसी ऐसी है, क्योंकि एक्सएल बराबर एक्सी पे ही जेड आपका आर के बराबर होता है। You will check and then come to this point, किसी को बोलना मत, ठीक है, अरे बोल देना यार, <laughs> ठीक है। तो आपका वीएलसी क्या हो जाएगा, zero. So this is done. ये आपके 10-11 सवाल थे। एक मैंने आप, अ, नंबर 7 आई थिंक नहीं करा, वो बहुत इजी था, ऐसे इजी ही है पूरा, इसके अंदर कुछ भी नहीं है, आपको एडिशनल की करने की कोई आवश्यकता नहीं है। बोर्ड में एडिशनल से क्वेश्चन नहीं आते हैं। जो बच्चे लास्ट तक सुने हैं, फिर से रिपीट करता हूं, there are no question in your board examination from the additional exercise, no need to focus on that. All you have to do, derivation, theoretical portion and NCERT के जो एडिशनल के पहले के क्वेश्चन है वो, यानी कंप्लीट चाणक्य नीति का भौकाल, पूरा कंप्लीट चाणक्य नीति का भौकाल अगर आप करके जाते हैं तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको रोक नहीं सकती। चलिए तो विदा लेते हैं आपसे और मिलेंगे कल, अ, ठीक इसी समय पर। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, मुस्कुराहट के साथ physics पढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then do whatever you want to do man, but don't trouble your mom. Take care, bye bye बच्चा लोग, and please subscribe the channel and also share it with your मस्त वाले, अ, फ्रेंड्स एज वेल।